हेलो डियर स्टूडेंट, एक क्वेश्चन है इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का Electric Potential and Capacitor chapter से। A charge Q is distributed uniformly on the surface of a sphere of radius R. ये एक कैपिटल R radius का एक गोला मान लीजिए सर, और एक चार्ज Q उसकी पूरी सरफेस पे फैला हुआ है। It is covered by a concentric hollow conducting sphere of the radius 2R. 2R radius का एक दूसरे होलो कंडक्टिंग स्फीयर से ये घिरा हुआ है। Charge on the outer surface of the hollow sphere, hollow sphere की आउटर सरफेस पे चार्ज बताना है। If it is earth, अगर हमने इसकी अर्थिंग कर रखी है। देखो एक बात हमेशा ध्यान रखो कि अगर इसकी अर्थिंग कर रखी है हम लोगों ने, अर्थ के साथ कनेक्ट कर रखा है, अर्थ का पोटेंशियल कितना होता है, Zero. अब हमसे कहा जा रहा है कि जो इनर स्फीयर है इसको हमने यूनिफॉर्मली चार्ज कर दिया है, तब इससे पॉजिटिव चार्ज आ चुका है, चार्ज है इस पे प्लस क्यू। ये तो तय हुआ कि इंडक्शन होगा, और अगर यहाँ पे प्लस क्यू चार्ज है तो इंडक्शन से इस आउटर स्फीयर की इनर सरफेस पर माइनस क्यू चार्ज डेवलप हो जाएगा और आउटर सरफेस पे प्लस क्यू चार्ज डेवलप हो जाएगा। तो यहाँ पर एग्जैक्टली इतना ही माइनस क्यू चार्ज डेवलप हो जाएगा, क्योंकि कंडक्टर है तो बराबर चार्ज डेवलप होता है, और बाहर की तरफ इतना ही पॉजिटिव चार्ज डेवलप हो जाएगा। लेकिन अब बाहर वाली जो सरफेस है इसकी हम लोगों ने अर्थिंग कर रखी है, मुझे आउटर सरफेस पे चार्ज पूछा गया, तो एक बार तो चार्ज ये प्लस क्यू डेवलप हुआ, अब यहाँ पे अर्थिंग हो रखी है। देखो यार, यहाँ पे अगर पॉजिटिव चार्ज है तो यहाँ का पोटेंशियल मैं पॉजिटिव मान सकता हूँ, और अर्थ का पोटेंशियल कितना है, Zero. उसका मतलब ये मैं कह सकता हूँ कि ये जो सरफेस है एक्चुअली ये कंपेरेटिवली हाई पोटेंशियल पर है और ये लो पोटेंशियल पर। हमारी जो अर्थ है इसमें इलेक्ट्रॉन्स का भंडार भरा पड़ा है, ढेर सारे इलेक्ट्रॉन्स हैं यहाँ पे, ढेर सारे electrons, a lot of electrons. Electrons को मान लीजिए मैं ऐसे रिप्रेजेंट करता हूँ, ये खूब सारे इलेक्ट्रॉन्स हैं। इलेक्ट्रॉन को जैसे पता चलता है यार यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज है, मतलब इलेक्ट्रॉन की कमी है, तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन निकलता है और यहाँ आकर इस पॉजिटिव चार्ज के साथ इसको न्यूट्रलाइज कर देता है एक तरीके से। अगर ये इसको न्यूट्रलाइज कर देता है तो बताइए ये वाला जो पॉजिटिव चार्ज है ये डिसअपियर हो जाएगा, ये वाला पॉजिटिव चार्ज भी डिसअपियर हो जाएगा, ये वाला पॉजिटिव चार्ज भी डिसअपियर हो जाएगा, ये वाला पॉजिटिव चार्ज भी डिसअपियर हो जाएगा, ये भी डिसअपियर हो जाएगा, ये भी डिसअपियर हो जाएगा और ये भी डिसअपियर हो जाएगा। ये जो सारे चार्जेस मैंने आपके लिए बनाए हैं ये सारे चार्जेस क्या हो जाएंगे, डिसअपियर हो जाएंगे। मतलब चलो मैं एक काम करता हूँ, इसको इरेज करता हूँ, है ना, आ, ये जो भी पॉजिटिव चार्ज है ये इरेज होता गया, अर्थिंग हो गई ना, तो ये सारा पॉजिटिव चार्ज बाहर वाला इरेज हो गया।
इसका मतलब बाहर वाली सरफेस पे जो चार्ज बचा है वो कितना बचा है? Zero. There is no charge, because earth के जो इलेक्ट्रॉन्स हैं उनके साथ में इंटरेक्ट करके ये सारा पॉजिटिव चार्ज डिसअपियर हो गया। तो अपन लोग इन जनरल लैंग्वेज में ऐसे बोलते हैं कि अर्थिंग करते ही सारा पॉजिटिव चार्ज अर्थ में चला गया, जबकि उसका इंटरेक्शन इन इलेक्ट्रॉन के साथ में हुआ है। तो अब बताइए हमारा आंसर क्या होना चाहिए, क्योंकि हमको पूछा गया है कि charge on the outer surface, तो charge on the outer surface is zero. Okay, हाँ, इनर सरफेस पे पूछता तो चार्ज कितना होता? माइनस क्यू। आपको आपके क्वेश्चन का आंसर मिला होगा। बहुत प्यारा और शॉर्ट सा स्वीट सा कंसेप्ट था। ऐसी प्यारी प्यारी physics को जानने के लिए जुड़े रहिए APG Ki Duniya की प्लेलिस्ट के साथ।